नमस्कार दोस्तों, मैं सुनीता KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए गबन उपन्यास का सोलहवां अध्याय। दरोगा और देवी दीन की बातें से रमानाथ जब्त न कर सका। अब तक वह देवी दीन के बिगड़ने का तमाशा देखने के लिए भीगी बिल्ली बना खड़ा था। कह कहा मारकर बोला, दादा, दरोगा जी तुम्हें चिढ़ा रहे हैं। हम लोगों में ऐसी सलाह हो गई है कि मैं बिना कुछ लिए दिले ही छूट जाऊंगा, ऊपर से नौकरी भी मिलेगी। साहब ने पक्का वादा किया है, मुझे अब यहीं रहना होगा। देवी दीन ने रास्ता भटके हुए आदमी की भांति कहा, कैसी बात है भैया, क्या कहते हो? क्या पुलिस वाले चकमे ना दे रहे? जरूर इनकी कोई चाल होगी। रमानाथ ने इत्मीनान के साथ कहा, कोई बात नहीं, एक मुकदमे में शहादत देनी पड़ेगी। जरूर झूठा मुकदमा होगा। नहीं दादा, बिल्कुल सच्चा मामला है, मैंने पहले ही पूछ लिया। देवी दीन को शंक, शंका शांत ना हुई। बोला, मैं इस बारे में और कुछ नहीं कह सकता भैया, सोच समझकर काम करना। अगर मेरे रुपयों को, को डरते हो तो यही समझ लो कि देवी दीन ने अगर रुपयों की परवाह की होती तो आज लखपति होता। इन्हीं हाथों से सौ सौ रुपये रोज लुटाए हैं। दरोगा जी ने रमानाथ को जवाब देने का अवसर न देकर कहा, वही डकैती वाला मामला है जिसमें कई गरीब आदमियों की जान गई थी। उन डाकुओं ने सूबे भर में हंगामा मचा रखा था, उनके डर से कोई आदमी गवाही देने को राजी नहीं होता। देवी दीन ने उपेक्षा के भाव से कहा, अच्छा तो अब मुखबिर बन गए, यह बात है। इसमें तो वो पुलिस सिखाएगी वही तुम्हें करना पड़ेगा भैया। मैं छोटी समझ का आदमी हूँ, इन बातों का का मरम जानूं, पर मुझसे मुखबिर बनने को कहा जाता तो ना बनता, चाहे कोई लाख रुपए देता तो भी नहीं। कौन जाने कौन अपराधी है और कौन बेकसूर। दरोगा, हरगिज नहीं, जितने आदमी पकड़े गए सब पक्के डाकू हैं। यह तो आप कहते हैं ना, हमें क्या मालूम। हम लोग बेगुनाहों को फंसाएंगे ही क्यों, यह तो सोचो। देवी दीन, यह सब भुगतो बेटा। दरोगा जी, इससे तो यही अच्छा है कि आप इनका चालान कर दें, साल दो साल जेल होगी और क्या, इस अधर्म के दंड से तो बचेंगे, बेगुनाहों का खून तो सर ना चढ़ेगा। रमानाथ ने भीरुता से कहा, मैंने खूब सोच लिया दादा, सब कागज देख लिए, इसमें कोई बेगुनाह नहीं है। देवी दीन ने उदास होकर कहा, होगा भाई, जान भी तो प्यारी होती है। यह कहकर पीछे घूम पड़ा। अपने मनोभावों को इससे स्पष्ट रूप से वह प्रकट ना कर सका। एकाएक उसे बात याद आ गई, मुड़कर बोला, तुम्हें कुछ रुपए देता जाऊं? रमानाथ ने खिसिया कर कहा, क्या जरूरत है, आज से इन्हें यहीं रहना पड़ेगा। दरोगा ने कहा। देवी दीन ने कर्कश स्वर में कहा, हाँ हुजूर, इतना तो जानता हूँ, इनकी दावत होगी, बंगला रहने को मिलेगा, नौकर मिलेंगी और मोटर मिलेगी, सब जानता हूँ। कोई बाहर का आदमी इनसे मिलने ना पाएगा, ना यह अकेले कहीं आ जा सकेंगे, यह सब देख चुका हूँ। कहता हुआ देवी दीन तेजी से कदम उठा उठाता हुआ चला गया, मानो वहां से इसका दम घुटने लगा हो। दरोगा ने उसे पुकारा, उसने मुड़कर ना देखा। जग्गू ने पूछा, भैया ना आ रहे? देवी दीन ने सड़क की ओर ताकते हुए कहा, भैया अब नहीं आएंगे, अब जाने अपने अपने हुए, बेगाने तो बेगाने ही होते हैं। वह चला गया। बुढ़िया पीछे पीछे भुनभुनाती रही।
रुदन में कितना उल्लास, कितनी शांति, कितनी भलाई। जो कभी एकांत में बैठकर किसी की स्मृति, किसी के वियोग से सिर्फ सिसक सिसक कर और बिलख बिलख कर नहीं रोया, वह जीवन के ऐसे सुख से वंचित है जिस पर सैकड़ों हंसियां न्यौछावर हैं। इधर सहसा रमेश बाबू दयानाथ के द्वार पर आकर बोले, गोपी जरा इधर आना। मुंशी जी ने आने कमरे में पड़े पड़े कराह कर कहा, कौन है भाई, कमरे में आ जाओ। अरे रमेश बाबू, बाबूजी मैं तो मरकर जिया हूँ, बस यही समझिए कि कोई नई जिंदगी, कोई आशा ना थी, कोई आगे ना पीछे। दोनों लौंडे आवारा हैं, क्या करूँ? उनकी माँ की वो सीरत देखने से डर लगता है। बस बहू ने मेरी जान बचाई है, नहीं तो अभी तक चल गया होता। रमेश बाबू ने कृत्रिम संवेदना दिखाते हुए कहा, आप इतने बीमार हो गए, मुझे खबर तक ना हुई। मेरे यहाँ रहते आपको इतना कष्ट हुआ। बहू ने भी मुझे एक पुर्जा लिख दिया होता तो छुट्टी ले, ले लेता। मुंशी, छुट्टी के लिए दरखास्त तो भेजी दी थी, मगर साहब ने मेरी मेरा डॉक्टरी सर्टिफिकेट नहीं भेजा। सोलह रुपये किसके घर से लाता। एक दिन सिविल सर्जन के पास गया, मगर उन्होंने चिट्ठी लिखने से इनकार कर दिया। आप तो जानते हैं वह बिना फीस लिए बात नहीं करते। मैं चला आया और आप दरखास्त भेज दी, मालूम नहीं मंजूर हुई है नहीं। यह तो डॉक्टरों का हाल है, देख रहे हो ना आदमी मर रहा है पर बिना भेंट कदम ना उठाएंगे। रमेश बाबू ने चिंतित होकर कहा, यह तो आपने बुरी खबर सुनाई, मगर छुट्टी नामंजूर हुई तो क्या होगा? होगा क्या, घर बैठा रहूंगा। साहब पूछेंगे तो कह दूंगा कि मैं सर्जन के पास गया था, उसने छुट्टी नहीं दी। अच्छा, मैं आपके लिए, आप मेरे लिए कष्ट ना करें, मैं आपको एक खुश, लिए खुशखबरी लाया हूँ, मिठाई मंगवा लो। जालपा ने पान की तस्वीर उनके सामने रखी। मैं पहले खबर सुनाइए, शायद आप जिस खबर को नहीं समझ रहे हैं वह पुरानी हो गई। रमेश बाबू जी, रमानाथ का पता चल गया, कलकत्ते में है। जालपा, मुझे पहले ही मालूम हो चुका है। मुंशी जी झपट उठ पड़े। उनका जेवर मानो भाग कर उत्सुकता की आड़ में जा छिपा। रमेश का हाथ पकड़कर बोले, मालूम हो गया कलकत्ते में कोई खत आया था? रमेश, खत नहीं था, एक पुलिस इंक्वायरी थी। मैंने कह दिया उन पर किसी तरह का इल्जाम नहीं। तुम्हें कैसे मालूम हुआ बहू जी? जालपा ने अपनी स्कीम बयान की। प्रजा मित्र कार्यालय का पत्र भी दिखाया, पत्र के साथ रुपए की रसीद भी, जिस पर रमानाथ का हस्ताक्षर था। रमेश बाबू, दस्तखत तो रमानाथ बाबू का है और बिल्कुल साफ धोखा हो ही नहीं सकता। मान गया बहू जी तुम्हें, वाह क्या हिक, हिकमत निकाली है। हम सब के कान काट लिए, किसी को ना सूझी। अब जो सोचते हैं तो मालूम होता है कि इतनी आसान बात थी, किसी को जाना चाहिए था जो बच्चों को घर पकड़कर घसीट लाए। यह बातचीत हो ही रही थी कि रतन आ पहुंची। जालपा उसे देखते ही वहां से निकली और उसने गले से लिपट कर बोली, बहन कलकत्ते से पत्र आ गया, वहीं है। सच? मेरी कसम? हाँ सच कहती हूँ, खत देखो, जो तुम आज ही चली जाओ। यही तो सोच रही हूँ, तुम चलोगी? क्या चलने को तो मैं भी तैयार हूँ, लेकिन अकेला घर किस पर छोड़े? बहन मुझे मणिभूषण पर कुछ शुबा होने लगा है, उसकी नीयत अच्छी नहीं। बैंक से बीस हजार रुपये से कम ना थे, सब कहीं ना कहीं उड़ा दिए। कहता है क्रियाक्रम में खर्च हो गए। हिसाब मांगती हूँ तो आंखें दिखाता है। दफ्तर की कुंजी अपने पास रखे हैं, मांगती हूँ तो टाल देता है। मेरे साथ कोई कानूनी चाल चल रहा है, डरती हूँ मैं इधर जाऊँ या उधर।
अगर उधर गई तो सब का सब लेकर चलता बने। बंगले के ग्राहक आ रहे हैं, सोचती हूँ गांव में जाकर शांति से पड़ी रहूं। बंगला बिक जाए तो नगद रुपए हाथ आ जाएंगे। मैं न रहूंगी तो शायद वे रुपए मुझे देखने को भी ना मिले। गोपी को साथ लेकर आज ही चली जाओ, रुपए का इंतजाम मैं कर दूंगी। जालपा, गोपीनाथ तो शायद ना जा सके, दादा की दवा दारू के लिए भी कोई चाहिए। वह मैं कर दूंगी, मैं रोज सवेरे आ जाऊंगी, दवा देकर चली जाऊंगी, शाम को भी आ जाया करूंगी। और दिन भर उनके पास कौन बैठा रहेगा? थोड़ी देर बैठी रहा करूंगी। अगर तुम आज ही जाओ, बेचारे वहां ना जाने से किस दशा में होंगे, तो यही तय रहा। रतन मुंशी जी के कमरे में गई तो रमेश बाबू उठकर खड़े हो गए और बोले, आइए देवी जी, रमानाथ बाबू का पता तो चल गया। रतन, इसमें आधा श्रेय किंतु मेरा है। हाँ हाँ, आपकी सलाह से तो हुआ होगा, अब उन्हें यहाँ लाने की फिक्र करनी है। जालपा चली जाए और पकड़ लाए, गोपी को साथ लेती जाए। आपको इसमें कोई आपत्ति तो नहीं दादाजी? मुंशी जी को आपत्ति तो थी, उनका बस चलता तो इस अवसर पर दस पांच आदमियों को और जमा कर लेते, फिर घर के आदमियों के चले जाने पर क्यों आपत्ति ना होती, मगर समस्या ऐसी आ पड़ी थी कि कुछ ना बोल सके। गोपी कलकत्ते की सैर का ऐसा अच्छा अवसर पाकर क्यों ना खुश होता। विशंभर दिल ऐंठ कर रह गया। रात नौ बजे जालपा चलने को तैयार हुई। सास ससुर के चरणों पर सिर झुकाकर आशीर्वाद लिया। विशंभर रो रहा था, उसे गले लगाकर प्यार किया और मोटर पर बैठी। रतन स्टेशन तक पहुंचाने आई थी। मोटर चली तो जालपा ने कहा, बहन कलकत्ता तो बहुत बड़ा शहर होगा, वहां कैसे पता चलेगा? पहले प्रजामित्र के कार्यालय में जाना, वहां से पता चल जाएगा। और गोपी बाबू तो हैं ही, और ठहरूंगी कहाँ? धर्मशाले हैं, नहीं तो होटल में ठहर जाना। देखो रुपए की जरूरत पड़े तो मुझे तार कर देना, कोई ना कोई इंतजाम कर दूंगी। बाबूजी आ जाए तो मेरा बड़ा उपकार हो, यह मणिभूषण तो मुझे तबाह कर देगा। और होटल वाले बदमाश तो होंगे ना, कोई शरारत करे तो ठोकर मारना, बस कुछ पूछना मत, जमकर ठोकर मार देना। और छुरी अपने पास रख लो। उसने एक छुरी उसको दी। जालपा ने छुरी ले ली, मगर बोली कुछ नहीं। उसका दिल भारी हो रहा था। स्टेशन आ गया। कुलियों ने असबाब उतारा, गोपी टिकट लाया। जालपा पत्थर की मूर्ति की भांति प्लेटफॉर्म पर खड़ी रही, चेतना शून्य थी। रतन ने गोपी से कहा, होशियार रहना। दोनों बहन मिल गईं, गले मिलने लगी और उसके बाद जालपा गाड़ी में जा बैठी। रतन ने कहा, जाते ही खत भेजना। जालपा ने सिर हिलाया। गाड़ी चल दी। देवी दीन ने चाय की दुकान उस दिन बंद कर दी थी, उस दिन से ही, और दिन भर उस उस अदालत की खाक छानता फिरता जिसमें डकैती का मुकदमा पेश था और रमानाथ की शहादत हो रही थी। तीन दिन रमानाथ की शहादत शहादत बराबर होती रही और तीनों दिन देवी दीन ने ना कुछ खाया और ना सोया। आज ही उसने घर आते ही कुर्ता उतारा और एक पंखा लेकर झलने लगा। फागुन लग गया था, गर्मी शुरू हुई थी। अफसर लोग तो जाड़ों के कपड़े पहने हुए थे, लेकिन देवी दीन पसीने से भीग रहा था। जग्गो ने लोटे से पानी लाकर रखा और बोली, चिल्लम रख दूं? देवी दीन की आज तीन दिन से यह खातिर हो रही थी। इससे पहले तो बुढ़िया ने कभी इतना ना पूछा था। देवी दीन ने कहा, रहने दे। बुढ़िया आज का हाल जानने को उत्सुक थी, पर डर रही थी कहीं देवी दीन झुंझला ना पड़े।
वह थकान मिटा देना चाहती थी, जिससे देवीदीन प्रसन्न होकर आप ही आप सारा वृत्तांत कह चले। तो कुछ जलपान कर लो, कल दोपहर से कुछ खाया ना, मिठाई लाऊं? देवी दीन ने पंखा उसे दे दिया, बुढ़िया झलने लगी। दो तीन मिनट तक आंखें बंद करके बैठे रहने के बाद देवी दीन ने कहा, आज भैया की गवाही खत्म हो गई। बुढ़िया का हाथ रुक गया और बोली, तो कल से वह घर आ जाएंगे? नहीं, अभी छुट्टी मिल जाती, यही बयान दीवानी में देना पड़ेगा। अब वह यहाँ जा आने ही क्यों लगे, कोई अच्छी जगह मिल जाएगी, घोड़े पर चढ़े चढ़े घूमेंगे। पक्का मतलब ही निकला, पंद्रह बेगुनाहों को बेगुनाहों को फंसा दिया, पाँच छह को तो फांसी हो जाएगी, औरों को दस दस बारह बारह साल की सजा मिलेगी। बहुत बड़ा धोखा हुआ है। जग्गो ने मीठे तिरस्कार से देखकर कहा, अपनी नेक बदी अपने साथ है, मतलब ही तो संसार है, कौन किसके साथ मरता है। देवी दीन अपने मतलब के लिए दूसरों का गला काटे। सहसा दो प्राणी वहां आकर के खड़े हुए। एक गोरा खूबसूरत लड़का था जिसकी उम्र पंद्रह सोलह साल से ज्यादा नहीं थी। दूसरा अधेड़ता और सूरत से चपरासी मालूम होता था। देवी दीन ने पूछा, किसे खोजते हो? चपरासी ने कहा, तुम्हारा नाम देवी दीन है? मैं प्रजा मित्र के दफ्तर से आया हूँ। यह बाबू उन्हीं रमानाथ के भाई हैं जिन भाई हैं जिन्हें शतरंज का इनाम मिला था। बस उन्हीं की खोज में दफ्तर गया था। संपादक जी ने तुम्हारे पास भेज दिया तो मैं जाऊं? कहता हुआ वह चला गया। देवी दीन ने गोपी के सिर से पांव तक देखा। आकृति रमानाथ से मिलती थी। बोला, आओ बेटा बैठो, कब आए घर से? गोपी ने एक खटिक की दुकान पर बैठना शान के खिलाफ समझा। खड़ा खड़ा बोला, आज ही आया हूँ, भाभी भी साथ आई है, धर्मशाला में ठहरा हुआ। देवी दी ने खड़े होकर कहा, तो बहू को भी यहाँ ले आओ ना, ऊपर तो रमानाथ बाबू का कमरा है, आराम से रहो, धर्मशाला में क्यों पड़े हो? नहीं चलो मैं भी चलता हूँ, यहाँ सब तरह का आराम है। उसने जग्गू को यह खबर सुनाई और ऊपर झाड़ू लगाने को कहकर गोपी के साथ धर्मशाले चल दिया। बुढ़िया ने तुरंत ऊपर जाकर झाड़ू लगाई, लपक कर हलवाई की दुकान से मिठाई और दही ले आई, सुराही में पानी भरकर रख दिया। फिर अपने हाथ मुंह धोए, एक रंगीन साड़ी निकाली, गहने पहने और बन ठन कर बहू की राह देखने लगी। इतने में फिटन भी आ पहुंची। बुढ़िया ने जाकर जालपा को उतारा। जालपा पहले तो साग भाजी की दुकान देखकर कुछ झिझकी, पर बुढ़िया का स्नेह स्वागत देखकर उसकी झिझक दूर हो गई। उसके साथ ऊपर गई तो हर जगह एक चीज इस तरह उसे अपनी जगह पर पाई मानो अपना ही घर हो। जग्गो ने लोटे में पानी रखकर कहा, इसी घर में रहते थे भैया बेटी, आज पंद्रह रोज है से घर सूना पड़ा है। हाथ मुंह देकर दही चीनी खा लो बेटी, भैया का हाल तो अभी तुम्हें मालूम ना होगा। जालपा ने सिर हिलाकर कहा, कुछ ठीक ठीक नहीं मालूम, वह जो पत्र छपता है जहाँ मालूम हुआ कि पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। देवी दीन भी ऊपर आ गया। बोला, गिरफ्तार तो किया था, पर अब तो एक मुकदमे में सरकारी गवाह हो गए हैं। प्रयागराज में उन पर कोई मुकदमा ना चलेगा और शायद नौकरी चाकरी भी मिल जाए।
जालपा ने गर्व से कहा, क्या इसी डर से वह सरकारी गवाह हो गए? वहां तो उन पर कोई मामला नहीं है, मुकदमा क्यों चलेगा? वो रुपए पैसे का मामला था ना। जालपा ने मानो आहत होकर कहा, यह वह कोई बात न थी। जो ही हम लोगों को मालूम हुआ कुछ सरकारी रकम इनसे खर्च हो गई है, उसी वक्त पहुंचा दी। यह व्यर्थ घबरा कर चले आए, ऐसी चुप्पी साधी, अपनी खबर तक ना दी। देवी दीन का चेहरा जगमगा उठा, मानो किसी व्यथा से आराम मिल गया। बोला, मानो किसी व्यथा से आराम मिल गया हो। बोला, तो यह हम लोगों को क्या मालूम था, बार बार समझाया कि घर पत्थर भेज दो, घबराते होंगे, मारे शर्म के ना लिखते थे। इसी धोखे में पड़े रहे कि प्रयागराज में मुकदमा चल गया है। जानते हो सरकारी गवाह, जानते तो सरकारी गवाह क्यों बनते? सरकारी गवाह का आशय जालपा से छिपा ना था। समाज में उनकी जो निंदा और अपकृति हो रही है यह उसे भी छिपी ना थी। सरकारी गवाह क्यों बनाए जाते हैं, किस तरह उन्हें प्रलोभन दिया जाता है और किस भांति वह पुलिस के पिट्ठू बनकर अपने ही मित्रों का गला घोटते हैं, उसे यह मालूम था। अगर कोई आदमी अपने बुरे आचरण पर लज्जित होकर सत्य का उद्घाटन करे, छल कपट का आवरण हटा दे, तो वह सज्जन है, उसके साहस की प्रशंसा की जाती है, मगर कम है, मगर शर्त यही है कि वह अपनी गोष्ठी के साथ किए का फल भोगने को तैयार रहे। हंसता खेलता फांसी पर चढ़ जाए तो वह सच्चा वीर है, लेकिन अपने प्राणों की रक्षा के लिए स्वार्थ के नीच विचार से दंड की कठोरता से भयभीत होकर अपने साथियों से दगा करे, आस्तीन का सांप बन जाए तो वह कायर है, पतित है, बेहया है। विश्वासघात डाकुओं और समाज के शत्रुओं में भी उतना ही है जितना किसी अन्य क्षेत्र में। ऐसे प्राणी को समाज कभी क्षमा नहीं करता, कभी नहीं। जालपा इसे खूबी समझती थी। और यहाँ तो समस्या और भी जटिल थी। रमानाथ ने दंड के भय से अपने किए हुए पापों का पर्दा नहीं खोला था। उसमें कम से कम सच्चाई तो होती। निंदा होने पर भी आंशिक सच्चाई का एक गुण ही तो होता है। यहाँ तो उन पापों का पर्दा खोला गया जिनकी हवा तक उसे न लगी थी। जालपा को साहस सहसा ही इसका विश्वास न आया। अवश्य कोई ना कोई बात और हुई होगी जिसने रमानाथ को सरकारी गवाह बनने पर मजबूर कर दिया होगा। सकुचाती हुई बोली, क्या यहाँ कोई और बात हो गई है? देवी दीन उसकी मनोव्यथा का अनुभव करता हुआ बोला, कोई बात नहीं, यह वह मेरे साथ ही प्रयागराज से आए, जहाँ से आए यहाँ से कहीं गए नहीं, बाहर निकलते ही ना थे। बस एक दिन निकले और उसी दिन पुलिस ने पकड़ लिया। एक सिपाही को आते देखकर डरे कि मुझी को पकड़ने आ रहा है, भाग खड़े हुए। उस सिपाही को खटका हुआ, उसने सुबह में गिरफ्तार कर लिया। मैं भी उनके पीछे थाने पहुंचा। दरोगा पहले तो रिश्वत मांगते थे, मगर जब मैं घर से रुपए लेकर गया तो वहां कुछ और ही गुल खिल चुका था। अफसरों ने ना जाने क्या बातचीत हुई उन्हें और उन्हें सरकारी गवाह बना दिया। मुझसे तो भैया ने यही कहा, इस मामले में बिल्कुल झूठ ना बोलना पड़ेगा, पुलिस का मुकदमा सच्चा है, सच्ची बात कह देने में क्या हर्ज। मैं चुप रहा, क्या करता। चको ना जाने सबों ने कौन बूटी सुंघा दी। भैया तो ऐसे ना थे, दिन भर अम्मा अम्मा करते रहते। दुकान पर सभी तरह के लोग आते थे, मर्द भी औरत भी। क्या मजाल है कि किसी की ओर आंख उठाकर देखा हो। देवी दीन, कोई बुराई ना थी, मैंने तो ऐसा लड़का ही नहीं देखा, उसी धोखे में आ गए। जालपा ने एक मिनट सोचने के बाद कहा, क्या उनका बयान हो गया? हाँ, तीन दिन बराबर होता रहा, आज खत्म हो गया।
तो अब कुछ नहीं हो सकता, मैं उनसे मिल सकती हूँ? देवी दीन जालपा के इस प्रश्न पर मुस्करा पड़ा, बोला, हाँ और क्या, जिससे जाकर भंडा फोड़ कर दो, सारा खेल बिगाड़ दो, पुलिस ऐसी गधी नहीं है, आजकल कोई भी उनसे नहीं मिल सकता, कड़ा पहरा है। इस प्रश्न पर इस समय कोई बातचीत न हो सकती थी। इस गुत्थी को सुलझाना आसान न था। जालपा ने गोपी को बुलाया। वह छज्जे पर खड़ा सड़क का तमाशा देख रहा था। ऐसे शर्मा रहा था मानो ससुराल आया। धीरे धीरे आकर खड़ा हो गया। जालपा, मुँह हाथ धोकर कुछ खा लो, दही तो तुम्हें बहुत अच्छा लगता है। गोपी ले जाकर फिर बाहर चला गया। हमारे सामने ना खाएंगे, देवी दीन ने कहा, हम दोनों चले जाते हैं, तुम्हें जिस चीज की जरूरत हो हमसे कह देना बहू जी, तुम्हारा ही घर है, भैया को तो हम अपना ही समझते थे और हमारे कौन बैठा हुआ है। जग्गू ने गर्व से कहा, वह तो हमारे हाथ का बनाया खा लेते थे, गरूर तो छू नहीं गया था। जालपा ने मुस्कुराकर कहा, अब भोजन ना बनाना पड़ेगा माँ जी, मैं बना दिया करूंगी। जग्गू ने आपत्ति की, हमारी बिरादरी में दूसरों के हाथ का खाना मना है बहू, अब चार दिन के लिए बिरादरी में नक्कू क्या बनो। जालपा, हमारी बिरादरी में भी तो दूसरों का खाना मना है, तुम्हें यह कौन देखने आता है? जग्गू ने कहा, फिर पढ़े लिखे आदमी को इन बातों में विचार नहीं, हमारी बिरादरी तो मूर्ख लोगों की है। जालपा, यह अच्छा नहीं लगता कि आप बनाओ मैं खाऊं, जिसे बहू बनाया उसके हाथ का खाना पड़ेगा, नहीं खाना तो बहू क्यों बनाया? देवी दीन ने जग्गू की ओर प्रशंसा सूचक क्षेत्रों से देखकर कहा, बहू ने बात तो पते की है, अब इसका जवाब भी सोच कर देना, अभी चलो इन लोगों को जरा आराम करने दो। दोनों नीचे गए तो गोपी ने आकर कहा, भैया इसी खटिक के यहाँ रहते थे, खटिक ही तो मालूम होते हैं। जालपा ने डांट कर कहा, खटिक है हो या चमार, लेकिन हम में से और तुमसे सौ गुने अच्छे हैं। एक परदेसी छह महीने तक अपने घर में ठहराया, खिलाया पिलाया, हम में है इतनी हिम्मत? यहाँ तो कोई मेहमान आ जाता है तो वह भारी हो जाता है, अगर यह नीचे है तो हमसे कहीं, हम उनसे ज्यादा कहीं नीचे हैं। गोपी हाथ मुंह धो आया, मिठाई खाता हुआ बोला, किसी को ठहरा लेने में कोई ऊंच नहीं, ऊंचा नहीं हो जाता, चमार कितना ही दान पुण्य करे, रहेगा तो चमार ही। जालपा, मैं चमार को पंडित से अच्छा समझती हूँ जो दूसरों का धन खाया करता है। जलपान करके गोपी नीचे चला गया। शहर घूमने की उसकी बड़ी इच्छा थी। जालपा की इच्छा कुछ खाने को ना हुई। उसके सामने एक जटिल समस्या खड़ी थी। रमानाथ को कैसे दलदल से निकाले? उस निंदा, उस उपहास की कल्पना ही उसका अभिमान आहत उठता है। हमेशा के लिए वह सबकी आंखों से गिर जाएंगे। फिर बेगुनाहों का खून उनकी गर्दन पर होगा। अभियुक्तों में ना जाने कौन अपराधी है, कौन निरपराध, किस पर यह हत्या पड़ेगी। उसने फिर सोचा, किसी पर हत्या न पड़ेगी, कौन जानता है क्या हुआ। सहसा एक बात किसी भारी कील की भांति उसके हृदय में चुभ गई। क्यों ना अपना बयान बदल दे। उन्हें मालूम हो जाए कि म्यूनिसिपालिटी में उनका कुछ नहीं कर सकती तो शायद वह खुद अपना बयान बदल दे। यह बात उन्हें कैसे बताई जाए, किस तरह संभव है। वह अधीर होकर नीचे उतर आई। देवी दीन के पास आकर बोली, क्यों दादा, उनके पास कोई खत भी नहीं पहुंचा सकता? पहरे वालों को दस पांच रुपए देने में शायद खत पहुंचा दे।
देवी दीन ने गर्दन हिलाकर कहा, मुश्किल है, पहरे पर बड़े जचे हुए आदमी रखे गए मैं दो बार गया, पर फाटक के सामने भी खड़ा ना होने पाया। उस बंगले के आसपास क्या है? एक और तो दूसरा बंगला है, एक और कलमी आम का बाग है और सामने सड़क। वह शाम को घूमने घामने तो निकलते ही होंगे। हाँ, बाहर कुर्सी डालकर बैठते हैं, पुलिस के दो एक अफसर भी साथ रहते हैं। अगर कोई उस बाग में छिपकर बैठे तो कैसा हो? जब उन्हें अकेला देखे खत फेंक दे, वह ज़रूर उठा लेंगे। देवी दीन ने चकित होकर कहा, हाँ हो सकता है, लेकिन अकेले मिले तब तो। जरा अंधेरा हुआ तो जालपा ने देवी दीन को साथ लिया और रमानाथ का बंगला देखने चली। एक पत्र लिखकर जेब में डाल लिया। बार बार देवी दीन से पूछती, अब कितनी दूर है? सहसा उसे शंका हुई कि कहीं पत्र पढ़कर भी वह अपना बयान ना बदले तब क्या होगा? कौन जाने मेरी अब मेरी याद भी उन्हें है या नहीं, कहीं मुझे देखकर मुँह ना फेर ले। इस शंका से वह सहम गई। देवी दीन से बोली, क्यों दादा, कभी घर की चर्चा ना करते थे? देवी दीन ने सिर हिलाकर कहा, कभी नहीं, मुझसे तो कभी नहीं की, उदास बहुत रहते थे। इन शब्दों ने जालपा की शंका को सजीव कर दिया। शहर की घनी बस्ती से वे लोग दूर निकल आए। चारों ओर सन्नाटा था। दिन भर वेग से चलने के बाद उस समय पवन भी विश्राम कर रहा था। सड़क के किनारे वृक्ष और मैदान चंद्रमा के मंद प्रकाश से निर्जीव से मालूम होते थे। जालपा को ऐसा भास होगा होने लगा कि उनके प्रयास का कोई फल नहीं है, कोई यात्रा का लक्ष्य नहीं है। देवी दीन ने सहसा ही एक बंगले की ओर उंगली उठाकर कहा, यही उनका बंगला है। जालपा ने डरते डरते उधर देखा, सन्नाटा छाया हुआ था, कोई आदमी ना था, फाटक पर ताला पड़ा हुआ था। जालपा बोली, यहाँ तो कोई नहीं है। देवी दीन ने फाटक के अंदर झांककर कहा, शायद बंगला छोड़ दिया, कहीं घूमने गए होंगे। घूमने जाते तो द्वार पर पहरा होता, यह बंगला छोड़ दिया तो लौट चले। नहीं, जरा पता तो लगाना चाहिए गए कहाँ हैं। बंगले के दाईं तरफ आमों के बाग में प्रकाश दिखाई दिया, शायद खटिक बाग की रखवाली कर रहा होगा। देवी दीन ने बाग में जाकर पुकारा, कौन है यहाँ, किसने यह बाग लिया है? एक आदमी झुरमुट से निकल आया। देवी दीन ने उसे पहचान कर कहा, अरे तुम हो जंगली, तुमने यह बाग लिया? जंगली ठिगना सा गठीला आदमी था, बोला, हाँ दादा लिया है, पर कुछ है नहीं, दंड ही भर रहा हूँ। तुम यहाँ कैसे? कुछ नहीं, यूं ही चला आया था। इस बंगले वाले आदमी कहाँ के क्या हुआ? जंगली ने इधर उधर देखकर कहा, इसमें वही मुखबिर टिका हुआ था, आज सब चले गए, सुनते हैं पंद्रह बीस दिन में आएंगे, जब फिर हाई कोर्ट में मुकदमा पेश होगा। पढ़े लिखे आदमी ऐसे दगाबाज होते हैं दादा, सरासर झूठी गवाही दी, ना जाने इसके बाल बच्चे हैं या नहीं, भगवान से भी नहीं डरा। जालपा वहीं खड़ी थी। देवी दीन ने जंगली को और जहर उगलने का अवसर ना दिया। तो पंद्रह बीस दिन में आएंगे, खूब मालूम है। हाँ, यही तो पहरे वाले कह रहे थे। कुछ मालूम हुआ कहाँ गए? वही मौका देखने गए हैं जहाँ वारदात हुई थी। देवी दीन चिल्लम पीने लगा। जालपा सड़क पर टहलने लगी। रमानाथ की यह निंदा सुनकर उसका हृदय टुकड़े टुकड़े हो गया। उसे रमानाथ पर क्रोध ना आया, ग्लानि ना आई। उसे हाथों का सहारा देकर उसे दलदल से निकालने का उसका मन विकल हो उठा। रमानाथ चाहे उसे दुत्कारे या ठुकरा दे, उसे अपयश के अंधेरे के खड्डे में न गिरने देगी। जब दोनों यहाँ से चले, जालपा ने पूछा, इस आदमी से कह दिया ना, वह आ जाए तो हमें खबर कर दे। हाँ, कह दिया है।